नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज का ये video jssc lab assistant chemistry के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण होने वाला है। आज के इस वीडियो में फुल पेपर टेस्ट देखेंगे, अर्थात कि आपके परीक्षा में जिस प्रकार 150 क्वेश्चंस बनेंगे उसी प्रकार 150 क्वेश्चन का सेट देखेंगे, जहां पर आज का ये वीडियो पार्ट वन होने वाला है। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दें, और अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दें। आज के इस वीडियो से आपको पता चल जाएगा किस चैप्टर से किस प्रकार के क्वेश्चन बनेंगे और कितने क्वेश्चन बनेंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं आज के पहले प्रश्न पर। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो का पहला प्रश्न है, a system absorbs 600 joule of heat and system works equivalent to 900 joule by expanding. The value of delta E for the system is. यहाँ पे दिया गया है हीट एब्जॉर्ब्स दिया गया है, 600 जूल का हीट एब्जॉर्ब हो रहा है और सिस्टम के द्वारा यहाँ पे वर्क किया जा रहा है, इसीलिए यहाँ पे वर्क का वैल्यू माइनस में है, माइनस नाइन हंड्रेड जूल ये वर्क किया जा रहा है सिस्टम के द्वारा। The value of delta E, delta E का वैल्यू, एनर्जी का वैल्यू आपको बताना है। Minus three hundred joule, option B है देखिए plus three hundred joule, option C है माइनस सिक्स हंड्रेड जूल, या फिर ऑप्शन डी है प्लस सिक्स हंड्रेड जूल। तो आप अगर खुद से बनाने का प्रयास करना चाहेंगे तो बना सकते हैं, आसान सा क्वेश्चन है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे क्या-क्या दिया गया है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले दिया गया है हीट का वैल्यू, अर्थात कि क्यू यहाँ पे दिया गया है सिक्स हंड्रेड जूल, ठीक है, सिक्स हंड्रेड जूल दिया गया है। वर्क डन देखिए दिया गया है आपका डब्ल्यू का वैल्यू दिया गया है माइनस नाइन हंड्रेड जूल, ये वर्क दिया गया है। और यहाँ पे डेल्टा ई एनर्जी आपको फाइंड करना है, delta E is equal to क्या होगा। तो चलिए जो डेल्टा ई का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं उसको हम लोग पुट करते हैं। तो आप सभी को पता होगा आसान सा formula, delta E is equal to Q plus W, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है, आसान सा फॉर्मूला है, थ्योरी क्लास में मैंने इसको समझाया भी था। Delta E is equal to Q plus W, तो इसमें आपको पुट कर देना है, जूल में ही आंसर है तो इसको आप चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। तो वर्क डन भी जूल में दिया गया है और आपका हीट एब्जॉर्ब भी जूल में दिया गया है। हीट एब्जॉर्ब कितना था, 600 था यहाँ पे हीट एब्जॉर्ब, और वर्क डन क्या था, यहाँ पे वर्क डन प्लस करेंगे 900 था, ठीक है। वर्क डन मेरे ख्याल से यहाँ पे माइनस में था, ठीक है। तो delta E is equal to जो फॉर्मूला है क्यू प्लस डब्ल्यू, और क्यू का वैल्यू हम लोग का दिया गया है 600 और वर्क डन दिया गया है माइनस में 900। तो आपका जो आंसर निकल करके सामने आ रहा है माइनस थ्री हंड्रेड, और ये भी जूल में आएगा क्योंकि एनर्जी भी जूल में होता है, ठीक है। तो माइनस थ्री हंड्रेड जूल देखिए किस ऑप्शन में है, तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे ऑप्शन ए में आपका करेक्ट आंसर दिया गया है माइनस थ्री हंड्रेड जूल। इसी प्रकार आसान और मेमोरी, माफ कीजिएगा, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, तो इस प्रकार के क्वेश्चंस को आपको देख लेने हैं। न्यूमेरिकल मैक्सिमम 10 से 12 न्यूमेरिकल पूछे जाएंगे, ज़्यादा न्यूमेरिकल नहीं पूछे जा रहे हैं। फिजिक्स में भी ज़्यादा न्यूमेरिकल नहीं पूछे जा रहे हैं, ठीक है।
दूसरा क्वेश्चन है देखिए, among the following the state function are except, कौन सा स्टेट फंक्शन है नहीं, यहाँ पे बताना है कि तीन स्टेट फंक्शन होगा, कोई एक स्टेट फंक्शन नहीं है। तो कौन सा स्टेट फंक्शन नहीं है ये आपको बताना है। ऑप्शंस देख लीजिए, internal energy, irreversible expansion work या फिर reversible expansion work, molar enthalpy. चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सभी देंगे, कौन सा स्टेट फंक्शन नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू, दोस्तों आप सभी को पता होगा स्टेट फंक्शन अर्थात कि पाथ पे डिपेंडेंट नहीं रहता है, इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे केवल डिपेंड करता है, उसे हम लोग स्टेट फंक्शन कहते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आप सभी देख पा रहे होंगे इंटरनल एनर्जी भी स्टेट फंक्शन होता है, रिवर्सिबल एक्सपेंशन ऑफ वर्क ये भी आपका स्टेट फंक्शन होके होते हैं, मोलर इंथैल्पी भी स्टेट फंक्शन होते हैं। जो स्टेट फंक्शन नहीं होता है वो ऑप्शन हो जाएगा option B irreversible expansion work, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B irreversible expansion work जो होता है स्टेट फंक्शन नहीं होता है, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, ये भी क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है। चलिए इसको सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा। देखिए इसमें कहा गया है आठ gram of O two gas at twenty seven degree Celsius is compressed, ठीक है। आठ ग्राम गैस यहाँ पे ओ टू गैस है और इसको कंप्रेस किया जाए जा रहा है, यहाँ पे टेम्परेचर लिया, टेम्परेचर लिया गया है twenty seven degree Celsius to half of the volume. Volume कितना देरी तक इसको कंप्रेस किया गया, जितना वॉल्यूम था, अर्थात कि मान लेते हैं यहाँ पे इतना वॉल्यूम था, इसको ऊपर से कंप्रेस किया गया और इतना volume half of the volume तक कंप्रेस किया गया है आइसोथर्मल एंड इरिवर्सिबल कंडीशन में। आइसोथर्मल एंड इरिवर्सिबल कंडीशन में यहाँ पे work done in the system, कितना वर्क डन हुआ है ये आपको बताना है, ठीक है। तो वही लॉग वाला जो हमारा फॉर्मूला है वर्क डन का, वो चीज़ लगेगा, ठीक है। लॉग वाला जो हम लोगों ने फॉर्मूला देखा था वर्क डन का, W is equal to two point three zero three into N R T log volume वाला फॉर्मूला, प्रेशर वाला फॉर्मूला भी हम लोगों ने देखा था। वॉल्यूम के लिए वी टू ऊपर में होता है और वी वन नीचे में होता है, ठीक है। प्रेशर के लिए इसका अपोजिट होता है। तो देखिए वी टू ऊपर में होगा और वी वन नीचे में होगा, इस फॉर्मूला से बनेगा। सारा चीज़ तो आपको मालूम ही है। Two point three zero three ये कांस्टेंट है, जैसा का तैसा रहेगा। उसके बाद एन अर्थात कि यहाँ पे number of moles, number of moles आपको निकालना होगा। नंबर ऑफ मोल्स यहाँ पे मेरे ख्याल से दिया हुआ होगा, नंबर ऑफ मोल्स यहाँ पे नहीं दिया था, आठ ग्राम दिया गया था, आठ ग्राम, आठ ग्राम ओ टू में, ठीक है। तो आठ ग्राम इसमें नंबर ऑफ मोल्स निकाल सकते हैं, एन इज इक्वल टू कितना, आठ ग्राम में आपको कितना ओ टू दिया गया है, एक का सोलह होता है मोलर मास, दो ओ टू का यहाँ पे थर्टी टू, ठीक है, थर्टी टू, तो ये आपका एन का वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आर, आर यहाँ पे दो ले लीजिएगा। उसके बाद log V two by V one, ठीक है, हाफ किया जा रहा है तो यहाँ पे हाफ किया जा रहा है तो ऊपर में आ जाएगा वन बाई टू, मतलब ये ऊपर में आ जाएगा, वी का वैल्यू वी टू का यहाँ पे टू हो जाएगा, टू डिवाइडेड बाई वन, यहाँ पे पुट कर दीजिएगा, एक बार पुट करके मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो देखिए डब्ल्यू इज इक्वल टू हो जाएगा two point three zero three into जो एन था, एन का वैल्यू हो जाएगा आठ बटा बत्तीस, उसके बाद आर का वैल्यू ले लेंगे टू, उसके बाद जो टेम्परेचर दिया गया है उसको केल्विन में चेंज करेंगे तो आपका आएगा तीन सौ इंटू टू बाई वन। इसको सॉल्व कीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा, और आपका जो आंसर आएगा उसको मैं आपको बता देता हूँ। आपका जो आंसर आएगा वो आएगा two point three zero three into one fifty log two, ये आपका वर्क डन का वैल्यू आएगा, ठीक है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। जैसा मैंने बताया उस टाइप से आपको सॉल्व कर लेना है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, ये भी न्यूमेरिकल ही है। Heat obtain due to expansion of one mole, यहाँ पे वन मोल दिया गया है, वही सेम फॉर्मूला से लगेगा। एच टू गैस दिया गया है, एक, एक हज़ार केल्विन यहाँ पे टेम्परेचर दिया गया है, दस लीटर दिया गया है टू, अच्छा दस लीटर से यहाँ पे एक सौ लीटर हो जा रहा है, ठीक है, मतलब ऊपर में एक सौ लीटर आ जाएगा, नीचे दस लीटर आएगा, ठीक है। बी टू में एक सौ लीटर आ जाएगा, नीचे दस लीटर आएगा। Under isothermal reversible same condition दिया गया है, टेम्परेचर तीन सौ केल्विन हो जाता है, मतलब एक हज़ार केल्विन था तीन सौ केल्विन हो जाता है, तो टेम्परेचर आप यहाँ पे घटा करके निकाल लीजिएगा, एक, एक हज़ार माइनस तीन सौ कर दीजिएगा, यहाँ पे आपका टेम्परेचर आ जाएगा सात सौ, ठीक है। बी टू और B, B, B two divided by B one, यहाँ पे बी टू एक सौ हो जाएगा और यहाँ पे दस हो जाएगा, ठीक है। और जितना चीज़ है बाकी तो सब मालूम है। एच टू के लिए यहाँ पे, यहाँ पे मोल दे दिया गया है एक मोल के लिए, ठीक है, तो और तो कुछ ज़रूरत नहीं है। डब्ल्यू इज इक्वल टू जो हमारा फॉर्मूला ऊपर देखे थे वो उसी में बैठना है। W is equal to two point three zero three N R T log ऊपर में V two divided by V one, ठीक है। तो सारा चीज़ पुट कर दीजिए, सारा चीज़ तो मालूम पड़ गया। Two point three zero three into N one दिया गया था, आर का वैल्यू टू इंटू टेम्परेचर, दोनों को माइनस करेंगे तो कितना आ रहा था, सात सौ आ रहा था। उसके बाद लॉग we to का वैल्यू एक सौ डिवाइडेड बाई सौ, तो यहाँ पे लॉग यहाँ पे कट जाएगा, लॉग टेन हो जाएगा। तो इसको सॉल्व कर लीजिएगा, आपका जो आंसर आएगा वो आएगा three two two four kilo calorie, ठीक है, कैलोरी आएगा, ठीक है, ओनली कैलोरी। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। सॉल्व कर लीजिएगा, मैंने हिंट दे दिया है किस प्रकार से आपको बनाना है, कौन सा फॉर्मूला लगा, लगाना है, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, the first ionization enthalpies of N A M G A L S I are in the order. First ionization enthalpy का ऑर्डर क्या होगा ये आपको बताना है। चलिए ऑर्डर को देखिए, और अगर आपको स्वयं से इसको सॉल्व करना है तो वीडियो को पॉज कीजिए और स्वयं से सॉल्व कीजिए, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले एंथैल्पी निकालने के लिए आपको देखना क्या है। सबसे पहले एक चीज़ याद रखेंगे, लेफ्ट से राइट की ओर जा, जाते हैं जब पीरियोडिक टेबल में, तो आपका साइज जो है, साइज क्या होता है, साइज डिक्रीज करता है। सक्रिय साइज डिक्रीज करेगा तो आयोनाइजेशन इंथैल्पी आपका इंक्रीज करेगा। क्यों इंक्रीज करेगा? क्योंकि जैसे ही लेफ्ट से राइट की ओर जाएंगे आपका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ये भी इंक्रीज करता है, ठीक है। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज करेगा, इसीलिए बाहर का जो इलेक्ट्रॉन है उसको निकालने के लिए ज़्यादा एनर्जी की आवश्यकता होगी, तो आयोनाइजेशन इंथैल्पी भी इंक्रीज करेगा। जबकि ऊपर से नीचे की ओर आएंगे तो साइज इंक्रीज करता है पीरियोडिक टेबल में, तो आयोनाइजेशन इंथैल्पी डिक्रीज करेगा। तो इस चीज़ को माइंड में लेकर के चलना है, ठीक है। उसके बाद जो भी एक्सेप्शन होंगे उनको हम लोग आगे लेकर चलेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम लोग को देखना है सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और सिलिकॉन का, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले कुछ कुछ बेसिक पॉइंट जो चीज़ है उनको मैंने बता दिया। आयोनाइजेशन इंथैल्पी मतलब आप सभी को पता होगा, इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन रहता है उसको निकालने में जितना एनर्जी लगता है उसी को आयोनाइजेशन इंथैल्पी कहते हैं, ठीक है। और लेफ्ट से राइट की ओर आयोनाइजेशन इंथैल्पी बढ़ता है पीरियोडिक टेबल में, इसको आपको याद रखना है। तो हमें दिया गया है सोडियम, उसके बाद मैग्नीशियम, उसके बाद एल्यूमिनियम, उसके बाद सिलिकॉन। ऐसे आपका यहाँ पे लेफ्ट से राइट की ओर जा रहा है, मतलब आयोनाइजेशन इंथैल्पी आपका बढ़ना चाहिए, ठीक है, बढ़ना चाहिए। लेकिन थोड़ा बहुत एक्सेप्शन है क्योंकि इसका कॉन्फ़िगरेशन भी आपको देखना होगा। जैसे कि एन ए, इसका बाहरी कक्षा में क्या होगा, थ्री एस वन होता है। उसके बाद एम जी, एम जी का कितना होता है, थ्री एस टू होता है। एल्यूमिनियम का कितना होता है, एल्यूमिनियम का आपका थ्री एस टू भर गया, पी वन हो जाएगा। उसके बाद सिलिकॉन का आपका होता है थ्री एस टू भर गया है, पी टू हो जाएगा, ठीक है। थ्री एस के बाद थ्री पी फील होता है। तो यहाँ पे आप सभी देख पा रहे होंगे ये जो थ्री एस टू है ये ज़्यादा स्टेबल होगा क्योंकि यहाँ पे देखिए थ्री एस टू अर्थात कि इसका जो कोटा है वो फुल हो गया है, अर्थात कि एस में दो ही आपका इलेक्ट्रॉन रह सकता है और फुल फील्ड और हाफ फील्ड जो होता है वो ज़्यादा स्टेबल होता है, ठीक है। तो आपका जो कॉन्फ़िगरेशन है इस प्रकार से आपको चलना चाहिए था इस प्रकार से, क्योंकि लेफ्ट से राइट की ओर बढ़ता है लेकिन ऐसे होगा नहीं, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा एक्सेप्शन आ जाएगा, इस, इस प्लेस पे आपका एम जी का थोड़ा सा बढ़ जाएगा, ठीक है, एम जी का बढ़ जाएगा क्योंकि यहाँ पे आप सभी देख पा रहे होंगे फुल्ली फील्ड ऑर्बिटल है तो आपका यहाँ पे इसका बड़ा होगा, ठीक है। तो आपका जो करेक्ट ऑर्डर होगा ये आपका ऑर्डर होगा एन ए एम जी से छोटा हो जाएगा, उसके बाद एल्यूमिनियम, उसके बाद सबसे ज़्यादा सिलिकॉन, ठीक है। ये वाला ऑर्डर होगा आयोनाइजेशन इंथैल्पी का। तो दोनों ही चीज़ों को देखना है, लेफ्ट से राइट की ओर आप जा रहे हैं उसको भी देखना है और ऊपर से थोड़ा सा कॉन्फ़िगरेशन भी देख लीजिएगा क्योंकि हाफ फील्ड और फुल, फुल फील्ड में थोड़ा सा एक्सेप्शन रहता है, उनका आयोनाइजेशन इंथैल्पी ज़्यादा रहता है। तो इस प्रकार देखिए कौन सा ऑप्शन में आपका दिया गया है, चलिए ऑप्शंस को देखिए। तो देखिए आपका जो ऑप्शन है इसमें कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन ए देखिए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आयोनाइजेशन इंथैल्पी का। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एमोंग हेलोजेंस, हेलोजेंस में कहा गया है the correct order of amount of energy released in electron gain enthalpy, अर्थात कि इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी आपको बताना है। तो जिस प्रकार आयोनाइजेशन इंथैल्पी का ट्रेंड चलता है उसी प्रकार इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी का भी ट्रेंड चलता है। इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी मतलब क्या होता है, आप किसी इलेक्ट्रॉन को जब ऐड करते हैं सेल में तो जितना एनर्जी रिलीज होता है उसको हम लोग इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी कहते हैं। तो इसका ट्रेंड भी सेम होगा, जिस प्रकार से हम लोगों ने जिस प्रकार से इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का देखा, जिस प्रकार से इलेक्ट्रॉन आपका आयोनाइजेशन, माफ कीजिएगा, आयोनाइजेशन इंथैल्पी का देखा, उसी प्रकार इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का भी होगा। लेफ्ट से राइट की ओर पीरियोडिक टेबल में बढ़ता है, बढ़ता है और ऊपर से नीचे घटता है, घटता है। यही चीज़ को याद रखना है, आपका कम बन जाएगा। हमें हेलोजन में पूछा गया है, अर्थात कि ग्रुप 17 के एलिमेंट में पूछा गया है। ग्रुप 17 का एलिमेंट कौन कौन सा होता है? सबसे पहले यहाँ पे फ्लोरीन होता है, उसके बाद क्लोरीन, उसके बाद ब्रोमीन, उसके बाद आयोडीन, ये आपका होता है। तो मैंने क्या कहा, ऊपर से नीचे की ओर घटेगा, ठीक है, ऊपर से नीचे की ओर क्या होगा, घटेगा। तो सबसे ज़्यादा फ्लोरीन का होगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक एक्सेप्शन होता है, क्लोरीन का फ्लोरीन से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होता है। इस चीज़ को याद रखेंगे, ये एक एक्सेप्शन होता है, ठीक है। हमारा होना चाहिए क्या, फ्लोरीन का ज़्यादा होना चाहिए, उसके बाद क्लोरीन, उसके बाद ब्रोमीन, उसके बाद आयोडीन, इस टाइप से होना चाहिए, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। तो इसका इस टाइप से ट्रेंड होना चाहिए, क्योंकि ऊपर से नीचे घट रहा है, लेकिन यहाँ पे एक्सेप्शन होता है क्लोरीन का, ठीक है, क्लोरीन का एक्सेप्शन होता है, इसीलिए यहाँ पे आपका जो ये एरो होगा ये आपका इस टाइप से एरो होगा, ठीक है, ये आपका ट्रेंड फॉलो होगा। तो चलिए देखिए कौन सा ऑप्शन में आपका ये है, तो देखिए ऑप्शन सी में ये दिया गया है, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, फिर से एक मेरे ख्याल से न्यूमेरिकल तो नहीं है ये वाला, अच्छा इसके आधार पर आपको यहाँ पे आंसर देना है। गिवन यहाँ पे दिया गया है E naught A G plus A G दिया गया है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का ये है, 0.80 वोल्ट यहाँ पे दिया गया है, E naught M G two plus M G दिया गया है इतना, उसके बाद सी यू का दिया गया है, उसके बाद इसका दिया गया है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया which of the following statement is और आर करेक्ट, कौन सा स्टेटमेंट या फिर एक या फिर दो स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। पहला ऑप्शन देखिए A G N O three can be stored in copper vessel, यहाँ पे देखिए ए जी कहाँ गया, यहाँ पे कर रहा है कि ए जी प्लस और ए जी यहाँ पे इसका 0.80 वोल्ट है, तो इसको हम लोग स्टोर करके रख सकते हैं क्या कॉपर वेसल में। या फिर C O N O three whole two can be stored in magnesium vessel. Option C देखिए C U C U C L two can be stored in silver vessel, या फिर H G C L two can be stored in copper vessel. तो कौन सा आपका करेक्ट आंसर होगा, ये करेक्ट आंसर देने का प्रयास करेंगे। एक चीज़ याद रखेंगे, जितना आपका पोटेंशियल ज़्यादा होगा उतना ऑक्सीडाइज्ड कम होगा, अर्थात कि पोटेंशियल का ऑपोजिट होता है। जैसे कि एम जी टू प्लस का, जैसे कि एम जी टू प्लस है यहाँ पे, एम जी टू प्लस इसका पोटेंशियल ज़्यादा होता है तो ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म कम होगा। ए जी प्लस का अगर आप देखेंगे, ए जी प्लस का यहाँ पे ए जी प्लस का आपका पोटेंशियल कम होता है तो इसका ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इसी के आधार पर आपको यहाँ पे देखना होगा। पहला ऑप्शन है देखिए A G N O three can be stored in a copper vessel, इसको नहीं कॉपर वेसल में रखा जा सकता है क्योंकि ये तुरंत से रिड्यूस हो जाएगा। ए जी एन ओ थ्री को अगर आप कॉपर वेसल में रखेंगे, ठीक है, तो ये रिड्यूस हो जाएगा, तो यहाँ पे कॉपर वेसल में नहीं रखा जा सकता है। C U N O three whole two can be stored in magnesium vessel, C U N O three को कॉपर वेसल में यहाँ पे रखा जा सकता है, मैग्नीशियम वेसल में नहीं, तो ये भी आपका रॉन्ग हो जाएगा। ऑप्शन सी देखिए C U C L two can be stored in silver vessel, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सी you C L two को सिल्वर वेसल में आप स्टोर रख सकते हैं। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए दोस्तों question number eight, in which of the following cell will the EMF be independent of the activity of the chloride ion. यहाँ पे कुछ कुछ सेल दिए गए हैं, इसमें आपको बताना है कि कौन सा ऐसा ईएमएफ सेल है जहाँ पे independent of the activity chloride ion का इंडिपेंडेंट एक्टिविटी होगा, ये आपको बताना है। देखिए पहला आपका जो एग्जाम्पल दिया गया है, पहला एग्जाम्पल है Z N, Z N C L two, okay, पहला एग्जाम्पल है देखिए दोस्तों Z N, Z N C L two aqueous solution में है और के सी एल एक्वस सॉल्यूशन में है, P T C L two, ठीक है। उसके बाद Z N C L, Z N C L के साथ यहाँ पे सी एल टू है, उसके बाद के C L, A G C L और यहाँ पे ए जी है, A G, A G C L, K C L, P T C L two, उसके बाद ए जी, एच जी, यहाँ पे कहा गया इंडिपेंडेंट क्लोराइड आयन। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे तो इंडिपेंडेंट क्लोराइड है, है ही नहीं, तो ये तो नहीं होगा, दो नंबर। इंडिपेंडेंट क्लोराइड आयन आपको यहाँ पे पहला ऑप्शन में दिख रहा है और यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो इंडिपेंडेंट तो नहीं है पहला ऑप्शन वाला, देखिए यहाँ पे पहला वाला इंडिपेंडेंट नहीं होगा, आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका जो इंडिपेंडेंट होगा ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, क्योंकि ए जी देखिए यहाँ पे अलग दे दिया गया है, तो यहाँ पे इंडिपेंडेंट होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है द आयंस यहाँ पे दिया गया है O two minus, F minus, N A plus, M G plus and A L three plus are iso electronic. Iso electronic मतलब इन सभी का इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर है। They are ionic radii, ionic radii उनका क्या होगा? तो आयोनिक रेडियाई का वही सिंपल जो ट्रेंड हम लोगों ने पढ़ा है, ऑप्शंस को बाद में देखिएगा, पहले इसको समझ लीजिए। देखिए लेफ्ट से राइट की ओर आप अगर जाते हैं तो एटॉमिक रेडियाई क्या करता है, एटॉमिक रेडियाई, एटॉमिक रेडियाई आपका घटता है, ठीक है, घटता है, और ऊपर से नीचे की ओर जब आएंगे तो ये बढ़ता है। इस चीज़ को आप थोड़ा सा याद रख लीजिएगा, ठीक है। क्यों घटता है? क्योंकि न्यूक्लियर एटॉम जो आपका न्यूक्लियर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है, you effective nuclear charge जो है ये बढ़ता है, जिसके कारण एटॉमिक साइज जो है वो बढ़ता घट जाता है, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन ऐड होते जाते हैं और अंदर से, अ, प्रोटॉन उसको ज़्यादा ताकत से खींचता है, अट्रैक्शन ज़्यादा होता है, जिसके कारण वो साइज जो है वो कम हो जाता है, ठीक है। इसीलिए लेफ्ट से राइट की ओर ये घटता है। यहाँ पे पूछा गया, देखिए दोस्तों यहाँ पे दिया गया आयंस ओ टू प्लस, माफ कीजिएगा ओ टू माइनस, उसके बाद F minus, N A plus, M G two plus and A L three plus और आइसो इलेक्ट्रॉनिक, सबका इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज किसका ज़्यादा होगा और साइज किसका कम या फिर किसका ज़्यादा होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए O two minus, O two minus, उसके बाद एफ माइनस, उसके बाद एन ए प्लस, उसके बाद एम जी टू प्लस, उसके बाद ए एल थ्री प्लस, ये हमारा है। प्रोटॉन की अगर बात करें तो ऑक्सीजन का कितना होता है, एटॉमिक नंबर आठ होता है, फ्लोरीन का ना-, नाइन होता है, इसका ग्यारह होता है, इसका बारह, इसका तेरह, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट्रॉन की अगर बात करें तो इलेक्ट्रॉन कितना है, सबका बराबर है, इसका दस, इसका भी दस, इसका भी दस, इसका भी दस, इसका भी दस, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आठ यहाँ पे प्रोटॉन दस इलेक्ट्रॉन को खींचेगा तो कम ताकत लगेगा, ठीक है। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो होगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम होगा, कम होगा, तो साइज क्या होगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम है मतलब साइज ज़्यादा होगा, साइज ज़्यादा होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है। जबकि यहाँ पे देखिए तेरह प्रोटॉन है, एक थोड़ा कॉमन सेंस लगा करके देखिए, तेरह प्रोटॉन दस इलेक्ट्रॉन को खींचेगा तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन ज़्यादा ताकत से खींचेगा, जिसके कारण इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बहुत ज़्यादा होगा, जिसके कारण साइज जो है कम हो जाएगा, अर्थात कि इधर साइज कम होते जाएगा, इधर साइज ज़्यादा होते जाएगा, ठीक है। तो उस प्रकार से देखिए कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आपको पता चल गया होगा। सबसे ज़्यादा साइज किसका होगा, सबसे ज़्यादा साइज यहाँ पे ओ टू का होगा, क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज सबसे कम ओ टू में है, ओ टू माइनस में है, और ए एल थ्री प्लस में इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज सबसे ज़्यादा है, इसीलिए साइज इसका कम है। तो सबसे ज़्यादा साइज ओ टू माइनस का होगा, और ऐसे ऐसे यहाँ पे देखिए दोस्तों साइज आपका घटते जाएगा ए एल थ्री प्लस तक। तो कौन सा ऑप्शन है यहाँ पे आप देख लीजिए। पहला ऑप्शन चलिए देखते हैं। पहला ऑप्शन है देखिए an increase from O two minus to F minus and then decrease from N A plus to A L three plus. पहली बात तो इंक्रीज हमें देखने को मिल ही नहीं रहा है, यहाँ से हम लोग घटते जा रहे हैं, ए एल थ्री प्लस का सबसे कम हो जा रहा है, तो ये तो आपका रॉन्ग हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन देखते हैं। दूसरा ऑप्शन है देखिए a decrease from O two minus, ठीक है डिक्रीज हो रहा है एफ माइनस तक, and in then increase from N A plus two, नहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है। देखिए एक तो लगातार ये घट रहा है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा, कहीं पे भी इंक्रीमेंट हमको देखने नहीं मिल रहा है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है देखिए सिग्निफिकेंट इंक्रीज फ्रॉम बक, इंक्रीज तो नहीं हो रहा है। उसके बाद a significant decrease from O two minus, हाँ ये वाला करेक्ट हो जाएगा क्योंकि ओ टू माइनस से आपका डिक्रीज हो रहा है और सबसे कम आयोनिक रेडियाई आपका ए एल थ्री प्लस का होगा। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। हमारे पास थोड़ा सा प्लेस कम हो जा रहा है इसीलिए बताने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, लेकिन आप कॉपी में लिख करके इसको थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए question number ten, which has maximum value of, यहाँ पे इक्विवेलेंट कांस्टेंट आपको बताना है। ये इक्विवेलेंट मोलर कंडक्टेंस है temperature assuming hundred percent ionization of each electrolyte. यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आयोनाइजेशन हो रहा है, ठीक है। तो इसमें क्या आपको बताना है, ionization of each electrolyte, minimum maximum value of del equilibrium constant temperature assuming hundred percent of ionization of each electrolyte. तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे आयोनाइजेशन हो जा रहा है, तो सबको एक एक करके चले देखते हैं हंड्रेड परसेंट आयोनाइजेशन, आयोनाइजेशन कैसे हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं H two S O four का। H two S O four, H two S O four को डिसॉल्व करेंगे तो यहाँ पे इसका जब ये इलेक्ट्रोलाइट में डिसॉल्व होगा तो एच, एच यहाँ पे S O four two minus, S O four two minus अगर निकल जाएगा, S O four two minus, और यहाँ पे टू एच माइनस, ठीक है, यहाँ पे टू एच माइनस हो जाएगा क्योंकि दो यहाँ पे हाइड्रोजन है। तो यहाँ पे जीरो पॉइंट वन मोल दिया गया है और यहाँ पे बराबर दिया गया है, हंड्रेड परसेंट डिसॉल्व हो जा रहा, मतलब यहाँ पे इसका भी जीरो पॉइंट वन मोल हो जाएगा, इसका दो है मतलब जीरो पॉइंट टू मोल हो जाएगा, ठीक है। सेम आप इसमें देख सकते हैं H three P O four में, H three P O four इस ये डिसॉल्व होगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे H three P O four में H P O four, H P एक पी इसके साथ चला जाएगा, H P O four minus और यहाँ पे टू एच माइनस होगा। तो सेम केस इसमें भी होगा, जीरो पॉइंट टू हो जाएगा, यहाँ पे जीरो पॉइंट वन मोल दिया गया ऊपर में देखिए सेकंड नंबर में, और यहाँ पे एच पी ओ फोर के लिए जीरो पॉइंट वन मोल हो जाएगा, ठीक है। और यही केस इसमें भी होगा, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे समझाने में प्रॉब्लम हो रहा है, खैर हमारे पास डिजिटल बोर्ड तो है नहीं, तो इसी में थोड़ा सा मैनेज कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा all have the equal value of del equilibrium, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सबका इक्वल वैल्यू होगा, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, question number eleven. Question number eleven है देखिए, sodium forms N A plus ions but it does not form N A two plus ion. Sodium N A plus easily form कर जाता है, एन ए टू प्लस क्यों फॉर्म नहीं करता है, इसका क्या कारण है ये आपको बताना है। पहला ऑप्शन है देखिए very low value of ionization one and ionization two, ionization one और टू का दोनों का वैल्यू बहुत कम होता है। Very high value of ionization one and ionization two, या फिर ऑप्शन सी है देखिए very low value of ionization one and low value of ionization two, या फिर ऑप्शन डी है देखिए दोस्तों low value of ionization one का लो वैल्यू होता है और यहाँ पे आयोनाइजेशन इंथैल्पी का जो टू है उसका वैल्यू ज़्यादा होता है, ठीक है। तो एन ए का कॉन्फ़िगरेशन आप सभी को पता होगा, एन ए का कितना होता है एटॉमिक नंबर, एन ए का एटॉमिक नंबर इलेवन होता है, इसका कॉन्फ़िगरेशन कितना होता है, इसका कॉन्फ़िगरेशन नियॉन के बाद आप थ्री एस वन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे इधर आपका one S two, two S two, P six, यहाँ तक देखिए दस इलेक्ट्रॉन आ गया, यहाँ पे ऑक्टेट भी पूरा हो गया, यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है। तो Na आसानी से एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है और Na plus बना सकता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे देखिए दोस्तों एस पे एक इलेक्ट्रॉन है और ये आसानी से डोनेट करके अपने स्टेबल स्टेट में आ सकता है। लेकिन यहाँ पे देखिए दोस्तों जब आसानी से एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया उसके बाद फिर से और इलेक्ट्रॉन डोनेट इसलिए नहीं करता है क्योंकि यहाँ पे देखिए स्टेबल इसका कन्फिग्रेशन आ गया है, अर्थात कि यहाँ पे जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा इसका इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हो जाएगी, दस हो जाएगा और इसका कॉन्फ़िगरेशन इस टाइप से हो जाएगा। नियॉन का जिस प्रकार कॉन्फ़िगरेशन है वैसे कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे आ जाएगा, अर्थात कि नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर लेगा। और नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन जब अटेन कर लेता है तो इलेक्ट्रॉन वहाँ पे निकालने में बहुत अधिक दिक्कत होती है। इसीलिए दोस्तों यहाँ पे देखिए Na plus आसानी से बन जाता है, एन ए टू प्लस फिर बनता नहीं है, ठीक है। तो इसका रीज़न ये है कि आयोनाइजेशन इंथैल्पी वन, पहला आयोनाइजेशन, फर्स्ट आयोनाइजेशन इंथैल्पी जो होता है वो बहुत ही लो होता है, जबकि सेकंड आयोनाइजेशन इंथैल्पी बहुत ही हाई होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर इलेवन का, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को और आगे बढ़ते हैं, question number twelve. When the following five anions are arranged in the order of decreasing ionic radius, the correct sequence is, correct sequence क्या होगा? यहाँ पे कहा गया फाइव एनायंस, फाइव एनायंस दिया गया है, are arranged in order of decreasing ionic radius, अर्थात कि घटते हुए क्रम में आयोनिक रेडियस का यहाँ पे इनको अरेंज किया गया है। The correct sequence, correct sequence यहाँ पे क्या होगा ये आपको बताना है।
तो वही सेम चीज़ यहाँ पे भी लागू होगा जो पहले हम लोगों ने देखा, लेफ्ट से राइट की ओर क्या होता है, साइज घटता है, ऊपर से नीचे की ओर बढ़ता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए बहुत तोहफा दिया गया है, सिलेनियम दिया गया है, उसके बाद आई बी आर ओ टू, यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफरेंस दिया गया है। इसमें एटॉमिक नंबर को देखने से भी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। जैसे कि S E two plus, S E two minus, तो एस ई का एटॉमिक नंबर सिंपल सा देख लीजिए, थर्टी फोर एटॉमिक नंबर होता है इसका। आई माइनस आयोडीन का कितना होता है, आई माइनस ब्रोमीन, ठीक है, ब्रोमीन के बाद आता है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, उसके बाद आयोडीन। तो आयोडीन का कितना आ जाएगा, फिफ्टी थ्री होता है। ब्रोमीन का आता है थर्टी फाइव, ऑक्सीजन का कितना होता है आठ, उसके बाद फ्लोरीन। इसमें देखना होगा क्योंकि आठ और ये नौ दोनों ही सामने सामने है, इसलिए यहाँ पे इलेक्ट्रॉन लिख देते हैं। तो ये सबसे नीचे है, मतलब सबसे बड़ा होगा, ऑब्वियस सा बात है, सबसे नीचे है, सबसे माफ कीजिएगा ये सबसे नीचे है, देखिए फिफ्टी थ्री इसका एटॉमिक नंबर है, मतलब ये सबसे नीचे है पीरियोडिक टेबल में, तो सबसे बड़ा तो ये आई माइनस होगा। चलिए आई माइनस को सबसे बड़ा इसमें लिख देते हैं। उसके बाद कौन सा है, एस ई टू माइनस है, एक दो इलेक्ट्रॉन से कुछ फर्क नहीं पड़ता है, तो यहाँ पे एस ई टू माइनस होगा। उसके बाद कौन सा होगा, उसके बाद थर्टी फाइव यहाँ पे देखिए बी आर है, बी आर माइनस, एक दो माइनस से कुछ एक दो इलेक्ट्रॉन निकलने से कुछ ही फर्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद देखिए एफ माइनस का हो जाएगा, एफ माइनस, क्योंकि यहाँ पे देखिए नाइन है और यहाँ पे एट है इलेक्ट्रॉन, नहीं इसका एटॉमिक नंबर देखिए नाइन है और यहाँ पे एट है, तो यहाँ पे ज़्यादा ये करेगा ऑक्सीजन, ओ टू माइनस है तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा होगा, ठीक है, जिसके कारण ओ टू का जो साइज होगा एफ माइनस से ज़्यादा हो, कम होगा, ठीक है, कम होगा तो ओ टू माइनस ये सबसे लास्ट होगा। तो ये सीक्वेंस आपका फॉलो होगा, ठीक है, आई माइनस, उसके बाद A C two minus, B R minus, F minus, O two minus. तो चलिए देखते हैं कौन सा ऑप्शन में ये चीज़ दिया गया है। तो ऑप्शन डी में देखिए ये चीज़ दिया गया है, आई माइनस का सबसे बड़ा होगा, क्योंकि देखिए डिक्रीजिंग ऑर्डर में मतलब सबसे बड़ा को पहले लिखना है, तो सबसे बड़ा को पहले, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद ये, ठीक है, तो आपका करेक्ट ऑर्डर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी आपका करेक्ट ऑर्डर होगा, ठीक है। थोड़ा ऑक्सीजन को और फ्लोरीन को मैंने शायद गलत बताया था, ऑक्सीजन और फ्लोरीन को फिर से एक बार बता दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन ओ टू माइनस और F minus, F minus, O two minus और एफ माइनस। ऑक्सीजन का कितना होता है प्रोटॉन, प्रोटॉन इसका होता है आठ और इसका नाइन होता है, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन कितना है इसका दस है और इसका भी दस है। तो यहाँ पे देखिए नाइन प्रोटॉन दस इलेक्ट्रॉन को खींचेगा तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा होगा, जिसके कारण एफ माइनस का जो साइज होगा ये कम होगा, ठीक है। ओ टू माइनस से इसका साइज कम होगा और ओ टू माइनस का साइज ज़्यादा होगा, ठीक है, इसका ज़्यादा होगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए आठ इलेक्-, आठ जो प्रोटॉन है दस इलेक्ट्रॉन को खींचेगा अपनी तरफ, तो effective nuclear charge F minus से थोड़ा सा कम होगा, इसीलिए इसका साइज जो है ये ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इसीलिए आपका जो करेक्ट सीक्वेंस होगा ये ऑप्शन डी हो जाएगा, आई माइनस, उसके बाद ए सी टू माइनस, उसके बाद बी आर माइनस, उसके बाद ओ टू माइनस, उसके बाद एफ माइनस। एफ माइनस का सबसे कम होगा, ठीक है, साइज। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन। यहाँ पे देखिए two A G plus react कर रहा है सी यू के साथ और यहाँ पे सी you two plus बना रहा है और टू ए जी बना रहा है। The standard potential for this reaction is, standard potential दिया गया है zero point four six volt. Which change will, which change will increase the standard potential the most? Options देख लीजिए, doubling the A G plus, halving the C U two plus, या फिर doubling the size of the C U electrode, या फिर standard potential is considered only for one mole solution. ठीक है, तो यहाँ पे ई सेल थोड़ा सा उसको फॉर्मूला को देख लेते हैं। ई सेल का जो फॉर्मूला है, ई सेल का फॉर्मूला क्या होता है, E naught cell, E naught cell minus zero point zero five nine divided by two log यहाँ पे सी you two plus, ठीक है, सी you two plus हो जाएगा और divided by A G two plus, A G plus two, क्योंकि ए जी टू प्लस हो रहा है मतलब ए जी टू प्लस इसको डबल करना होगा तब ये ई not cell बढ़ेगा। ठीक है, देखिए टू ए जी दिया गया था इसीलिए नीचे आपका ए जी प्लस का स्क्वायर होगा। तो doubling the size of the, इसका करेक्ट आंसर क्या हो रहा है, ऑप्शन बी हो रहा है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होना चाहिए option A doubling the A G plus. ठीक है, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होना चाहिए। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, question number fourteen. The specific conductance of zero point one N K C L solution at 23 degree Celsius is zero point zero one two ohm inverse centimeter. The resistance of the cell containing the solution of the same temperature was found to be 55 ohm. The cell constant will be, cell constant आपको यहाँ पे फाइंड करना है। ठीक है, तो सेल कांस्टेंट क्या होगा, cell constant is equal to directly इतना कुछ दिया गया उन सबको देखने का जरूरत ही नहीं है। ठीक है, हम लोग को ये इससे मतलब है। और आपका सेल कांस्टेंट का जो फॉर्मूला होता है, सेल कांस्टेंट, सेल कांस्टेंट आपका फॉर्मूला होता है आर इंटू के, के स्पेसिफिक कंडक्टेंस होता है, स्पेसिफिक कंडक्टेंस के, आर क्या है, रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस कितना दिया गया, 55 दिया गया, स्पेसिफिक कंडक्टेंस कितना गया, दिया गया zero point one two पर ओम दिया गया है। इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो zero point six six centimetre inverse. ठीक है, तो सेल कांस्टेंट कहा गया तो zero point six six centimetre inverse. देखिए ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 14 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए question number 15, Which of the following permits the calculations of absolute value of entropy of a pure substance from thermal data alone? ठीक है, वो जो क्वेश्चन नंबर 13 हम लोगों ने देखा था, क्वेश्चन नंबर थर्टीन थोड़ा सा इसको मैं बना के देख लूँगा और कमेंट में इसका आंसर अगर थोड़ा सा डाउट है मुझे कमेंट में मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो थोड़ा सा कमेंट भी चेक कर लीजिएगा इस वीडियो के अंत में। वीडियो को ख़त्म कर लेते हैं, उसके बाद मैं उसका थोड़ा सा चेक करके बताऊंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, which of the following permits the calculations of absolute value of entropy of a pure substance from a thermal data alone. First law of thermodynamics, second law of thermodynamics, third law of thermodynamics, या फिर ऑप्शन डी है जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। यहाँ पे कहा गया है कौन सा ऐसा थर्मोडायनामिक का लॉ है जिसमें absolute value of entropy of a pure substance from thermal data alone, मतलब थर्मल डाटा से ही आप एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एंट्रोपी पता कर सकते हैं। तो ये थर्ड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स हो जाएगा, क्योंकि थर्ड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स क्या होता है, थर्मोडायनामिकल इक्विलिब्रियम में एंट्रोपी कांस्टेंट हो जाता है, धीरे धीरे वो कांस्टेंट की ओर चला जाता है जब टेम्परेचर एब्सोल्यूट जीरो हो जाता है, ठीक है। अर्थात कि एब्सोल्यूट जीरो जब टेम्परेचर होगा तो एंट्रोपी जो होगा ये कांस्टेंट हो जाएगा अगर थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम में सिस्टम रहेगा तो। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों question number sixteen, in which case del S is positive. Del S यहाँ पे पॉजिटिव किस केस में होगा ये आपको बताना है, ठीक है। तो डेल एस का पॉजिटिव होगा, डेल एस तब पॉजिटिव होता है जब रैंडमनेस बढ़ता है, ठीक है। डेल एस एंट्रोपी कब पॉजिटिव रहता है, जब रैंडमनेस बढ़ता है। रैंडमनेस कब बढ़ेगा, जैसे कि लिक्विड से आपका गैस की ओर जाएगा तो रैंडमनेस बढ़ रहा है तो ऑब्वियस बात इसमें पॉजिटिव होगा, या फिर सॉलिड से जब लिक्विड होगा तब रैंडमनेस बढ़ेगा। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ऑप्शंस देखिए, थोड़ा सा यहाँ पे टफ कर दिया है ऑप्शन। देखिए एच टू ओ लिक्विड से यहाँ पे सॉलिड की ओर जा रहा है तो यहाँ पे रैंडमनेस क्या बढ़ रहा है, नहीं घट रहा है, ठीक है। एच टू ओ गैस से लिक्विड हो रहा है, इसमें भी बढ़ने की जगह घट रहा है। उसके बाद गैस से गैस यहाँ पे देखिए ये वाला होगा, देखिए एच टू से गैस था टू एच हो गया, मतलब अलग अलग हो गया, उसका रैंडमनेस थोड़ा सा बढ़ गया। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option C, H two gas से यहाँ पे टू एच गैस हो रहा है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिंपल से याद रखना है, डेल एस एंट्रोपी कब आपका पॉजिटिव होगा, जब रैंडमनेस उसमें बढ़ता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए question number seventeen, the wavelength associated with a golf ball weighing दो सौ gram and moving at a speed of पाँच metre per second is in the order, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है the wavelength, wavelength क्या होगा, वेवलेंथ का इसको निकालना है। यहाँ पे मास दिया गया है 200 gram, moving with speed of 5 metre per second, ठीक है। तो वही डी ब्रोगली वेवलेंथ में आप फॉर्मूला में बैठा दीजिएगा तो इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। डी ब्रोगली वेवलेंथ का फॉर्मूला क्या होता है, delta is equal to H by P, मतलब एच बाई एम बी होता है। इसमें एच प्लैंक्स कांस्टेंट है, six point six into ten power minus thirty four joule second हो जाएगा। उसके बाद मास तो दिया गया 200 ग्राम और यहाँ पे स्पीड दिया गया 5 मीटर पर सेकंड, तो इसको बैठा दीजिएगा, आपका जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा option C ten power minus thirty four metre, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, a moving electron has five into ten power minus twenty five joule of kinetic energy, the de Broglie wavelength is. De Broglie wavelength क्या होगा? एक मूविंग इलेक्ट्रॉन का यहाँ पे जो काइनेटिक एनर्जी है वो दिया गया five into ten power minus twenty five joule of kinetic energy. De Broglie wavelength आपको यहाँ पे बताना है कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, डी ब्रोगली वेवलेंथ। तो लेमडा का फॉर्मूला जो होता है काइनेटिक एनर्जी के रेस्पेक्ट में, लेमडा का जो फॉर्मूला है उसमें बैठा दीजिएगा, लेमडा is equal to हो जाएगा H Planck's constant root under two M into kinetic energy, ये फॉर्मूला होता है। सारा चीज़ दिया गया है। एम का वैल्यू यहाँ पे इलेक्ट्रॉन के लिए कितना होगा, nine point one into ten power minus thirty one K G होता है इलेक्ट्रॉन का मास। तो सारा चीज़ को बैठा दीजिएगा, आपका जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन ए, ठीक है, option A six point nine five into ten power minus seven metre, ये आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है ये आपको बताना, जिससे कि यहाँ पर दिया गया limiting molar conductance of strong electrolyte as well as weak electrolytes can be obtain by Kohlrausch law. यहाँ पर limiting molar conductance is the, यहाँ पे, अ, वेक्टर सम ऑफ यहाँ पे दिया गया है, जो लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस नेगेटिव और पॉजिटिव का होता है, दोनों का सम होता है, तो ये तो सही होगा। उसके बाद limiting molar conductance of weak electrolyte as well as ये, ये डेल सी, ये सब नहीं होगा। ऑप्शन है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 19 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है फॉर this cell, यहाँ पे सेल दिया गया Z N, Z N two plus C one है, जेड एन टू प्लस, यहाँ पे Z N del G is negative, del G negative है, ठीक है, नेगेटिव किस केस में यहाँ पे डेल जी होगा ये आपको बताना है। तो डेल जी कब नेगेटिव होगा, जब ई नॉट सेल या फिर ई सेल जो है, ई सेल जब पॉजिटिव होगा, और ई सेल पॉजिटिव कब होगा, जब C two is greater than C one होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option C, C two is greater than C one, option C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the de Broglie wavelength of the electron travelling with 10% of the velocity of the light is equal to. De Broglie wavelength आपको फाइंड करना वही वाला फॉर्मूला से होगा, लेकिन याद रखना है 10% ऑफ स्पीड ऑफ लाइट, अर्थात कि स्पीड ऑफ लाइट का 10% आपको लेना है। सबसे पहले स्पीड ऑफ लाइट थोड़ा सा देख लीजिए, यही थोड़ा सा चेंज है, बाकी तो लेमडा का आप सभी को फॉर्मूला पता है, एच बाई एम बी होता है। डी ब्रोगली वेवलेंथ का फॉर्मूला ये होता है। स्पीड ऑफ लाइट यहाँ पे देखिए 10% ऑफ वेलोसिटी ऑफ लाइट यहाँ पे लेना है, तो वेलोसिटी ऑफ लाइट यहाँ पे देखिए 10% 10 डिवाइडेड बाई 100, और वेलोसिटी ऑफ लाइट कितना होता है three into ten power eight होता है। तो ये, ये एक जीरो कट जाएगा और ये एक घट जाएगा, यहाँ पे three into ten power seven. आपको स्पीड ऑफ लाइट ये लेना है, बाकी जो फॉर्मूला है लेमडा का उसमें बैठा दीजिएगा, सारा चीज़ आ जाएगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का मास तो आप सभी को पता होगा nine point one into ten power minus thirty one होता है, और जो लेमडा का फॉर्मूला है ये भी आपको पता होगा, एच बाई एम भी होता है, इसमें एम बैठा दीजिएगा, भी मैंने बता दिया। स्पीड ऑफ लाइट कितना होगा three into ten power seven लेना है, क्योंकि यहाँ पे 10% लेने को कहा है, ठीक है। और इसमें जब आप बैठा देंगे तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 24.2 पिकोमीटर, ठीक है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। आगे को बढ़े, बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22।
क्वेश्चन नंबर 22 है, E one, E two and E three represent the kinetic energies of an electron, alpha particle and proton. यहाँ पे E one, E two and E three kinetic energy दर्शा रहे हैं। सबसे पहला ई वन क्या है, ई वन है इलेक्ट्रॉन का, अल्फा पार्टिकल का है ई टू और प्रोटॉन का है ई थ्री। तो यहाँ पे डी ब्रोगली वेवलेंथ के अनुसार इसको सजाना है। तो डी ब्रोगली वेवलेंथ हम लोग जानते हैं, डी ब्रोगली वेवलेंथ क्या होता है काइनेटिक एनर्जी के रेस्पेक्ट में, H by root under two M kinetic energy. तो यहाँ पे E one, E two, E three दिया गया है, मतलब काइनेटिक एनर्जी का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मतलब lambda is inversely proportional to one by kinetic energy. Simple सा आप यहाँ पे समझ सकते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी के इन्वर्सली ये प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। और एक चीज़ होता है लेमडा इज, यहाँ पे देखिए लेमडा इज इक्वल टू, और एक चीज़ यहाँ पे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, lambda is equal to one by root under two M K E, अर्थात कि मास का भी यहाँ पे देखिए इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब मास जिसका कम होगा वेवलेंथ उसका ज़्यादा होगा, मास जिसका ज़्यादा होगा वेवलेंथ कम होगा। तो मास जिसका कम है अर्थात कि मास इसका इलेक्ट्रॉन का सबसे कम है तो इसका वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होगा, मतलब इलेक्ट्रॉन ई वन सबसे ज़्यादा होगा। उसके बाद आपका कौन सा होगा, उसके बाद आपका हो जाएगा ई थ्री, ठीक है। उसके बाद प्रोटॉन का और अल्फा पार्टिकल का मास सबसे ज़्यादा होगा होता है, तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the cell constant of a conductivity cell. Cell constant क्या होगा कंडक्टिविटी सेल, ये इसका आपका करेक्ट आंसर क्या होगा बताना है। Changes with change of electrolyte, changes with change of concentration of electrolyte, changes with temperature of electrolyte, या फिर ऑप्शन डी देखिए remains constant for a cell, the cell constant of a conductivity cell. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा remains constant for cell, cell के लिए ये रिमेन्स कांस्टेंट कांस्टेंट रहता है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा कांस्टेंट, क्योंकि ये जो सेल कांस्टेंट है कांस्टेंट फिजिकल प्रॉपर्टी होता है, तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत लंबा चौड़ा दिया गया है, इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। इसमें कहा गया सिंपल सा, किसी में अगर मान लेते हैं वन एस सेवन होता है तो दिया गया है क्या कॉन्फ़िगरेशन होगा, तो वन एस सेवन तो होगा नहीं खास करके, तो ये किस रूल के अनुसार, किस रूल का यहाँ पे वायोलेट कर रहा है, तो ये हुंड्स रूल का यहाँ पे वायोलेट कर रहा है, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। हुंड्स रूल के अनुसार आप सभी को पता होगा, Hund's rule of maximum multiplicity कहता है कि किसी ऑर्बिटल में आपका जो पेयरिंग स्टार्ट होता है जब सारे ऑर्बिटल खत्म हो जाते हैं उसके बाद पेयरिंग स्टार्ट होता है। उसके बाद और एक चीज़ इसने दिया था कि आपका जैसे कि एस में दो ही रह सकता है, तो यहाँ पे एस में सेवन कर दिया है, तो ये किसका वायोलेट कर रहा है, तो हुंड्स रूल का यहाँ पे वायोलेशन हो रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। अब चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 25 कैनिज़ारो रिएक्शन का क्वेश्चन है। देखिए कैनिज़ारो नेम रिएक्शन का क्वेश्चन आ गया। कैनिज़ारो रिएक्शन में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, ऐसा रिएक्शन जिसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता है, अल्फा हाइड्रोजन नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों इसमें कोई भी जैसे कि एल्डिहाइड या फिर कीटोन का रिएक्शन करवाएंगे जिसका अल्फा हाइड्रोजन नहीं होगा, और इसमें हम लोग क्या लेंगे कैटलिस्ट के रूप में कंसंट्रेटेड, कंसंट्रेटेड के ओ एच या फिर एन ए ओ एच ले रहे थे। दो प्रोडक्ट बन रहा था, एक एल्कोहल बन रहा था और एक फॉर्मेट बन रहा था, ठीक है, एल्कोहल एक फॉर्मेट।
बन रहा था। ये चीज़ हम लोगों ने पढ़ा था कैनिज़ारो रिएक्शन में। तो यहाँ पे देखिए पहला इसमें इस, इस क्वेश्चन में पूछा गया था कि स्लोएस्ट स्टेप कौन सा होता है। तो इस क्वेश्चन को मैंने करवा दिया है कि आप अगर मैकेनिज्म को देखते हैं कैनिज़ारो रिएक्शन में, तो कैनिज़ारो रिएक्शन का जो मैकेनिज्म है तो इसका सबसे स्लोएस्ट स्टेप कौन सा होगा ये आपको बताना है। पहला ऑप्शन है देखिए the attack of O H minus at the carboxyl group, the transfer of hydride of the carbonyl group. Option C देखिए the abstraction of proton from the carboxylic acid. Option D है देखिए दोस्तों the deprotonation of P H C H two O H. तो मैंने कहा था सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है कि सबसे आपको याद रखना है कि यहाँ पे हाइड्राइड शिफ्ट आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो स्लोएस्ट स्टेप आपका हो जाएगा the transfer of hydrogen hydride to the carbonyl group. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। कैनिज़ारो रिएक्शन में जो स्लोएस्ट स्टेप होगा वो कौन सा होगा, the hydride shift हो जाएगा कार्बोनाइल ग्रुप में, हाइड्राइड शिफ्ट होता है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फॉर पार्टिकुलर रिएक्शन। एक पार्टिकुलर रिएक्शन में हम लोग डेल एच नॉट दिया गया है minus thirty eight point three kilo joule दिया गया है और डेल एस नॉट दिया गया minus one one three joule per kelvin दिया गया। This reaction ये किस प्रकार का रिएक्शन है, spontaneous at all temperature, non spontaneous at all temperature, या फिर ऑप्शन सी देखिए spontaneous at temperature below three thirty eight kelvin. Option D देखिए spontaneous at a temperature above three thirty nine kelvin. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो ये गिब्स फ्री एनर्जी का आप अगर रिलेशन जानते हैं तो इसका अनुसार बनेगा। गिब्स फ्री एनर्जी में हम लोग रिलेशन देखे थे, del G is equal to क्या होता है, del H minus T del S होता है, ठीक है। तो स्पॉन्टानियस के लिए क्या डेल जी ऑलवेज नेगेटिव होना चाहिए। स्पॉन्टानियस कब होगा, जब डेल जी नेगेटिव होगा, ये चीज़ आप सभी को पता होगा। तो नेगेटिव कब होगा, जब डेल एच ये जीरो से कम होगा, या फिर आप डेल एच जो भी पॉसिबिलिटीज बन सकता है टी डेल एस इसका ज़्यादा होगा तभी ये नेगेटिव हो सकता है। तो del H divided by del S less than temperature होगा तो आपका नेगेटिव होगा। तो यहाँ पे देखिए दिया गया है minus three eight three double zero हो जाएगा क्योंकि thirty eight point three kilo joule दिया गया है, divided by minus thirty three, ये जब टी से कम होगा तभी आपका नेगेटिव होगा। तो इसको आप अगर करेंगे डिवाइड करेंगे तो थ्री थर्टी नाइन आपका आंसर आ रहा है, ठीक है। तो थ्री थर्टी नाइन देखिए किसमें है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा spontaneous, spontaneous at temperature below three thirty eight kelvin. Option C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्पॉन्टानियस होगा, टेम्परेचर कितने टेम्परेचर के बिलो थ्री थर्टी एट केल्विन के बिलो आपका स्पॉन्टानियस होगा, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है, Bohr's radius for the hydrogen atom N is equal to one approximately is equal to इतना। तो ये दिया गया है, नहीं देने से भी चलेगा, ठीक है। बोर्स रेडियस हाइड्रोजन एटम के लिए हम लोग जानते हैं बोर्स रेडियस का क्या होता है फॉर्मूला हाइड्रोजन एटम के लिए मैंने बताया था जब मैंने थ्योरी क्लास करवाया था, 0.529 या फिर 53 डायरेक्टली लिया जाता है इंटू एन स्क्वायर divided by Z angstrom ये होता है। तो यहाँ पे हम लोग का एन टू में पूछा गया है तो एन के जगह में टू लगा दीजिएगा, टू का स्क्वायर हो जाएगा और सॉल्व कीजिएगा जिसके जीरो पॉइंट फाइव नाइन, यहाँ पे एन स्क्वायर के जगह में टू का स्क्वायर हो जाएगा तो यहाँ पे आपका हो जाएगा फोर हो जाएगा, four divided by Z, Z कितना होगा हाइड्रोजन के लिए वन होगा, तो zero point five two nine into four हो जाएगा। इसको अगर सॉल्व करेंगे तो टू पॉइंट वन टू आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए कौन सा ऑप्शन में one point two point one two है, तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, question number twenty eight. Question number twenty eight देखिए फोटोकेमिकल का, फोटोकेमिस्ट्री का है, fluorescence which one of the following decay of excited state take place. तो कौन सा एक्साइटेड स्टेट से कौन सा डीके यहाँ पे फ्लोरोसेंस में आपको देखने को मिलता है। एस वन से वो एस नॉट ग्राउंड स्टेट में आता है, ट्रिपलेट ट्रांजिशन स्टेट वन से एस नॉट में आता है, या फिर ट्रिपलेट ट्रांजिशन स्टेट टू से ट्रिपलेट ट्रांजिशन स्टेट वन में आता है, या फिर देखिए दोस्तों टी वन स्टेट से एस नॉट स्टेट में आता है। माफ कीजिएगा एक्साइटेड स्टेट, गलती से मैं ट्रांजिशन स्टेट बोल रहा हूँ। तो देखिए टी टू एक्साइटेड स्टेट से टी वन एक्साइटेड स्टेट में आता है, या फिर टी वन से एस नॉट में आता है। तो फ्लोरोसेंस में क्या होता है, एस वन से एस नॉट में आता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों question number twenty nine, the free energy change in the photochemical reaction is. Free energy change क्या होता है, ऑलवेज जीरो होता है, ऑलवेज नेगेटिव होता है, ऑलवेज पॉजिटिव होता है, या फिर मे बी पॉजिटिव और नेगेटिव, या तो पॉजिटिव होगा या फिर नेगेटिव होगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। मे बी पॉजिटिव भी हो सकता है या फिर नेगेटिव होता है। Free energy change del G आप सभी ने पढ़ा, पॉजिटिव भी होता है नेगेटिव भी होता है। मेनली एक्चुअली नेगेटिव ज़्यादातर होता है, लेकिन पॉजिटिव भी हो सकता है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a photochemical reaction has higher quantum yield than unity, अर्थात कि एक यूनिटी से हायर क्वांटम यील्ड है तो इसका क्या रीजन है, रिवर्सिबल रिएक्शन है, एलिमेंट्री रिएक्शन है, या फिर चेन रिएक्शन है, नन ऑफ this. अर्थात कि यहाँ पे एक फोटोन से एक फोटोन अर्थात कि एक एच न्यू या फिर एक फोटोन से एक से ज़्यादा रिएक्शन हो रहा है, अर्थात कि एक से ज़्यादा प्रोडक्ट यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, तो इसे किस रिएक्शन, इसका कारण क्या है, तो ये चेन रिएक्शन के कारण होता है, ठीक है। ऑप्शन ए सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक कोई एक्टिवेटेड जो रिएक्टेंट होता है दूसरे को एक्टिवेट करता है, इस टाइप से होता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, how many types of electronic transition are taking place in visible and ultraviolet region. Visible और अल्ट्रावायलेट रीजन में कितने प्रकार का ट्रांजिशन हमें देखने को मिलता है, टू टाइप का, थ्री टाइप का, फोर टाइप का या फिर फाइव टाइप का। तो ये आप सभी को पता होगा फोर टाइप का ये ट्रांजिशन देखने को मिलता है। कौन कौन सा फोर टाइप का ट्रांजिशन है ये भी आप सभी को पता होगा, इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी था, ग्रेजुएशन में भी था, ठीक है, एमएससी में भी आपको पढ़ना है अगर आपने एमएससी नहीं किया है, और एमएससी जिन्होंने किया है वो सभी को पता होगा, ठीक है। कौन कौन ट्रांजिशन होता है, sigma to sigma star transition होता है, उसके बाद N to pi star transition होता है, उसके बाद N to sigma star transition होता है, और एक होता है pi to pi star transition, ठीक है, pi to pi star transition, ये ट्रांजिशन होते हैं, ठीक है।
तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर टाइप होता है, ठीक है। हाउ मेनी इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन, तो फोर टाइप ऑफ ट्रांजिशन हमें शो करता है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फोर टाइप्स। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, question number thirty two, which one of the following statement is false for a photosensitizer as a donor. Photosensitizer as a donor के लिए कौन सा यहाँ पे स्टेटमेंट है आपका रॉन्ग होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। तो फोटोसेंसिटाइजर क्या होता है? फोटोसेंसिटाइजर एक्चुअली हम लोग कहते हैं जो कि फोटोकेमिकल रिएक्शन को प्रोसीड कराने में मदद, मदद करता है, ठीक है। जिस प्रकार रिएक्शन में हम लोग कैटलिस्ट को जोड़ते हैं उसी प्रकार फोटोकेमिकल रिएक्शन में फोटोसेंसिटाइजर यहाँ पे हेल्प करता है, ठीक है। खुद भाग नहीं लेता है बल्कि एक प्रकार से सरफेस का काम करता है और ये हेल्प करता है। तो कौन सा यहाँ पे आपको करेक्ट, माफ कीजिएगा इसमें फॉल्स होगा, ये आपको बताना है। It must have sufficient life time, able to transfer its energy to acceptor molecule, या फिर transfer of energy reaction has higher energy than acceptor. Option D है, देखिए acceptor has higher energy than donor. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा कौन सा आपका फॉल्स होगा, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा acceptor has higher energy than donor, ठीक है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। हम लोग को यहाँ पे कुछ कुछ स्टेटमेंट दिया गया है, कौन सा सही है कौन सा गलत है ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे, अ, पहला जो स्टेटमेंट दिया गया है, in aldehyde pi to pi star transition and N to pi star transition possible. तो ये तो सही होगा क्योंकि pi to pi star transition में होता है, क्योंकि सी डबल बॉन्ड ओ रहता है तो ऑब्वियस बात है डबल बॉन्ड में pi to pi star transition show करता है। N to pi star lone pair भी होता है, इसलिए N to pi star transition भी शो करता है, ठीक है। एन मतलब क्या होगा, नॉन बॉन्डिंग जो इलेक्ट्रॉन होता है वो पाई स्टार में जाता है, उसको हम लोग N to pi star transition कहते हैं। तो ये जो ऑप्शन जो आपका स्टेटमेंट वन है ये आपका करेक्ट होगा। स्टेटमेंट टू की ओर देखते हैं, सिग्मा टू सिग्मा स्टार का यहाँ पे एनर्जी का डिफरेंस दिया गया है, ठीक है। एनर्जी का बढ़ते क्रम में कि घटते क्रम में दिया गया, घटते क्रम में दिया गया, अर्थात कि सबसे ज़्यादा एनर्जी आपका यहाँ पे sigma to sigma star transition में हो रहा है, तो ये तो सही है। उसके बाद N to pi star, N to pi star का सबसे सबसे लास्ट में होता है, सबसे कम एनर्जी लगता है, तो ये गलत है, ठीक है। एनर्जी डायग्राम मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ पे मान लेते हैं ये है सबसे नीचे सिग्मा रहता है, उसके बाद ये पाई हो गया, ठीक है, उसके बाद ये नॉन बॉन्डिंग वाला बीच में आ गया, उसके बाद यहाँ पे पाई स्टार होता है, सबसे ऊपर ऊपर में होता है सिग्मा स्टार, ठीक है, ये होता है। सबसे ज़्यादा जो एनर्जी लगता है सिग्मा टू सिग्मा स्टार में ज़्यादा एनर्जी लग रहा है, देख रहे हैं कितना ज़्यादा है, यहाँ पे ऊपर से नीचे तक जाना पड़ रहा है, तो सबसे ज़्यादा energy sigma to sigma star में सबसे ज़्यादा एनर्जी हो गया, ठीक है। उसके बाद एन टू सिग्मा स्टार में, एन टू सिग्मा स्टार में उसके, उसके बाद एनर्जी लगता है एन टू सिग्मा स्टार में, N to sigma star transition में। उसके बाद आपका एनर्जी लगता है pi to pi star transition में, देखिए पाई से पाई स्टार ट्रांजिशन में उसके बाद एनर्जी लगता है पाई से पाई स्टार ट्रांजिशन में। उसके बाद सबसे कम एनर्जी लगता है एन टू पाई स्टार, देखिए एन टू पाई स्टार यहाँ पे एकदम छोटा सा एनर्जी गैप है, तो यहाँ पे एन टू पाई स्टार में होता है, ठीक है।
कॉपी में थोड़ा सा नोट कर लीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे समझने में अगर दिक्कत हो रहा होगा तो। तो ये जो स्टेटमेंट टू है ये आपका रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद थर्ड नंबर का स्टेटमेंट है, देखिए in fluorescence S, S one से एस not decay होता है, तो ये चीज़ हम लोगों ने अभी क्वेश्चन किया तो ये भी करेक्ट हो जाएगा। तो एक और तीन आपका करेक्ट हो जाएगा, तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए एक और तीन स्टेटमेंट जो है ये आपका करेक्ट है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, देखिए question number thirty four, which of the following agent will give Clemmensen reduction. तो क्लेमेंसन रिडक्शन नेम रिएक्शन में हम लोगों ने पढ़ा था, एकमात्र आपका रिडक्शन रिएक्शन है जिसमें हम लोग कोई एल्डिहाइड या फिर कीटोन को हम लोग रिड्यूस करके एल्केन बना रहे थे, ठीक है। और उसमें जो रिएक्शन कंडीशन का उपयोग कर रहे थे हम लोग Z N H G H C L का उपयोग कर रहे थे। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आंख मूंद करके आपको इसको टिक करके आना है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, माफ कीजिएगा thirty five, the product from the reaction of one pentene with C L two in H two O. One pentene का रिएक्शन हो रहा है सी एल टू में, यहाँ पे आपका रिएक्शन कंडीशन लाइट के प्रेजेंस में है कि नहीं है वो तो नहीं दिया गया है। यहाँ पे सी एल टू सिंपल सा दिया गया है, एच टू ओ दिया गया है, तो आपका जो जिस प्रकार से रिएक्शन होगा थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ। इसमें जो रिएक्शन है पेंटीन लेना है, वन पेंटीन एक नंबर पे आपका पेंटीन एक दो तीन चार पाँच पेंटीन ले लिए, एक नंबर पे यहाँ पे आपका एल्किन है, सी एल सी एल से रिएक्ट करा रहा है, तो इधर खींचेगा तो ये डेल्टा माइनस हो जाएगा और यहाँ पे डेल्टा प्लस आ जाएगा, ठीक है। तो ये जा कर के इसको अटैक करेगा तो यहाँ पे थोड़ा सा एक साइक्लिक चेन जैसा फॉर्मेशन होगा, ठीक है। ये आपका इस टाइप से था, ये था, और यहाँ पे अटैक करके यहाँ पे साइक्लिक फॉर्मेशन जैसा हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा इसको इस टाइप से दिखा देते हैं, इसको हटा करके यहाँ पे सी एल थोड़ा साइक्लिक टाइप से फॉर्मेशन होगा, ठीक है। और यहाँ पे सी एल पे प्लस चार्ज आएगा, फिर ये इधर जा करके जब यहाँ पे एच टू ओ ऐड होगा, एच टू ओ बाद में देखिए ऐड करना है, एच टू ओ जब ऐड करेंगे, एच टू ओ जब करेंगे तो ओ एच आपका इस पोजीशन पे ओ एच आ जाएगा, ठीक है। ये जो पोजीशन है यहाँ पे ओ एच आ जाएगा और आपका जो प्रोडक्ट बनेगा ये बनेगा, ये आपका प्रोडक्ट बनेगा, यहाँ पे ओ एच आ जाएगा और यहाँ पे आपका सी एल आ जाएगा, ठीक है। इस पोजीशन पे ओ एच आएगा और लास्ट पोजीशन पे सी एल आएगा। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा देखिए, वन पोजीशन पे देखिए क्लोरो आएगा और पेंटेन टू ऑल दूसरा पोजीशन पे ऑल आएगा, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर याद रखेंगे ऑप्शन ए होगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, नहीं नहीं थर्टी सिक्स, ठीक है। यहाँ पे देखिए सी सी एल फोर का रिएक्शन हो रहा है, पेरोक्साइड यहाँ पे लिया गया है इस बार और ए यहाँ पे प्रोडक्ट बन रहा है, तो यहाँ पे ए क्या बनेगा ये आपको दस दिखाना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर जो थर्टी सिक्स है इसको पेरोक्साइड लिए हैं, पेरोक्साइड लिए हैं तो इस पोजीशन पे आपका सी एल आएगा, ठीक है।
ठीक है, पेरोक्साइड लिए हैं तो यहाँ पे सी एल आएगा, इस पोजीशन पे आपका सी एल आ जाएगा, एक सी एल इस पोजीशन पे आएगा और यहाँ पे लास्ट में टर्मिनल पोजीशन पे सी सी एल थ्री ऐड होगा। तो आपका जो प्रोडक्ट बनेगा ये आर सी एच, यहाँ पे आएगा सी एल, यहाँ पे आएगा सी एच टू, यहाँ पे सी सी एल थ्री आएगा, ठीक है। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the alkane is not obtain from, alkane किससे नहीं बनता है? तो प्रिपरेशन ऑफ एल्केन मैंने पढ़ाया था अच्छे से, आप सभी को अगर याद होगा तो मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन का आंसर आपको आता होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए C two H five O H H I red phosphorus से भी आप एल्केन बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए ब्यूटेनॉन का यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है, क्लेमेंसन रिडक्शन हम लोगों ने पढ़ा था, Z N H G H C L से हम लोग एल्केन बनाते हैं। इलेक्ट्रोलाइसिस सोडियम प्रोपायोनेट, ये भी चीज़ हम लोगों ने पढ़ाया था। सोडियम प्रोपोनाइट, प्रोपायोनेट का यहाँ पे आप हम लोग इलेक्ट्रोलाइसिस, कोल्बी इलेक्ट्रोलाइसिस आप सबने पढ़ा होगा, कोल्बी रिएक्शन, कोल्बी इलेक्ट्रोलाइसिस का ही तो ये है। कोल्बी इलेक्ट्रोलाइसिस में भी बना सकते हैं, क्लेमेंसन रिडक्शन में भी बना सकते हैं, एच आई रेड फॉस्फोरस का उपयोग करके भी बना सकते हैं, लेकिन ये क्या चीज़ है, इसमें नहीं बनता है। हाइड्रोक्सिलेशन ऑफ इथाइन, हाइड्रोक्सिलेशन इसमें नाम से ही पता चल रहा है, हाइड्रोक्सिलेशन, यहाँ पे हाइड्रोक्सिलेशन हाइड्रोक्साइल ग्रुप ऐड हो रहा है, ठीक है, हाइड्रोक्साइल ग्रुप ऐड हो रहा है, तो हाइड्रोक्साइल ग्रुप जब ऐड हो रहा है तो कहाँ से एल्केन बनेगा, इसका इथाइलिन ग्लाइकोल बन जाएगा मेरे ख्याल से, इथाइलिन ग्लाइकोल बन जाएगा, ना कि यहाँ पे इथाइलिन है और यहाँ पे हाइड्रोक्साइल ग्रुप ऐड हो रहा है, मतलब इथाइलिन ग्लाइकोल बन जाएगा, ना कि एल्केन बनेगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए से आपका एल्केन नहीं बना सकते हैं, ठीक है। हाइड्रोक्साइल, हाइड्रोक्साइलेशन, हाइड्रोक्साइल ग्रुप यहाँ पे ऐड किया जा रहा है, ठीक है। इथाइलिन हम लोग का चेन है, उसमें हाइड्रोक्साइल ग्रुप ऐड किया जा रहा है, तो क्या बनेगा आपका इथाइलिन ग्लाइकोल बन जाएगा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, इससे आप एल्केन नहीं बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है maximum hyper conjugation is observed in, maximum hyper conjugation क्या होगा, हाइपर कंजुगेशन किसमें मैक्सिमम होता है, जहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन मैक्सिमम होता है उसी में हाइपर कंजुगेशन मैक्सिमम होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। यहाँ पे थ्री देखिए अल्फा हाइड्रोजन है तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जिसमें अल्फा हाइड्रोजन मैक्सिमम उसमें मैक्सिमम हाइपर कंजुगेशन, इस चीज़ को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो, दो, देखिए दोस्तों question number thirty nine, the addition of H C L to an alkene, alkene में एडिशन किया जा रहा है एच सी एल में, तो यहाँ पे प्रोसीड थ्रू दो स्टेप होता है। The first step is the attack of H plus ion, तो एच प्लस आयन किस प्रकार से अटैक करेगा ये चीज़ आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए ध्यानपूर्वक देखिए, एच प्लस यहाँ पे अटैक नहीं करता है, बल्कि ये जो डबल बॉन्ड है इस टाइप से हम लोग दर्शाते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, question number forty, which of the following statement is और करेक्ट, कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो कि करेक्ट है। Tautomerism structures can be isolated easily, option B है देखिए stereo isomers have different molecular structure but same configuration, option C है देखिए melting point of cis isomer is greater than melting point of trans isomer, option D है देखिए solubility of cis isomer is lower than trans isomer. इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो इस क्वेश्चन का दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
टोटोमर स्ट्रक्चर जो होता है इसको आइसोलेट किया जा सकता है इजीली। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी इस फिफ्टी क्वेश्चन कर लेते हैं, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। फिफ्टी क्वेश्चन को जल्दी से देख लेते हैं। फोर्टी वन कितना टाइम हो गया है, टाइम एक घंटा तक हो जाएगा। देखिए Orlon is a hard horny and high metal. Orlon polymer है, पॉलीमर जो होता है किससे बना होता है ऑर्लोन? स्टायरीन और मिथाइल मिथाक्रिलेट से बना होता है, ठीक है। सिंथेटिक पॉलीमर होता है, ह्यूमन मेड सिंथेटिक पॉलीमर होता है ऑर्लोन, ठीक है। ऑर्लोन से क्वेश्चन बनता है किससे बना होता है, स्टायरीन चेन से बना होता है, स्टायरीन से बना होता है और मिथाइल मिथेक्रिलेट बन करके दोनों का मिल, मिलन से बना होता है, अर्थात कि दोनों के मिलने से बनता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसका स्ट्रक्चर इस टाइप से होता है, ठीक है। स्टायरीन और मिथाइल मिथेक्रिलेट बन मिल करके बनता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, question number forty two. Increasing order of SE reaction. SE reaction का इंक्रीजिंग ऑर्डर आपको यहाँ पे बताना है। एसी रिएक्शन मतलब क्या होता है? Electrophilic substitution, electrophilic substitution. Electrophilic मतलब क्या होता है? जो कि पॉजिटिव चार्ज पर अटैक करेगा, इलेक्ट्रोफाइल, माफ कीजिएगा, इलेक्ट्रोफाइल जो होता है ये नेगेटिव चार्ज पर अटैक करेगा, अर्थात कि खुद इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट एटम होगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट एटम होगा, जहां पे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन इसको देख गया मतलब वो ज़्यादा अटैक करेगा। तो कौन सा रिंग में ज़्यादा इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, तो आप सभी यहाँ पे देखिए बेंजीन रिंग है, ऑब्वियस बात है बेंजीन रिंग में बहुत सारा इलेक्ट्रॉन होता है, तो सबसे पहले बेंजीन रिंग की तो तरफ जाने की कोशिश करेगा, लेकिन उसको इधर देखिए और भी अच्छा स्पीसीज मिल गया। देखिए यहाँ पे सी एच थ्री ग्रुप है और सी एच थ्री का नेचर क्या है, सी एच थ्री का नेचर है इलेक्ट्रॉन देने का। एक तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन पहले से भरा पूरा है, लेकिन फिर से सी एच थ्री के द्वारा इलेक्ट्रॉन दिया जा रहा है, डोनेट किया जा रहा है, मतलब और भी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन बढ़ गया। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रोफाइल है वो ज़्यादा यहाँ पे अटैक करने का प्रयास करेगा। यहाँ पे सी ओ एच है, मतलब इसका तो कम ही होगा इससे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, आपका जो ऑर्डर होगा सबसे ज़्यादा किस में होगा, एक में होगा, उसके बाद दो में होगा, उसके बाद तीन में होगा। तो इसका जो करेक्ट ऑर्डर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए एक में सबसे ज़्यादा, उसके बाद दो में, उसके बाद तीन में, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, which of the following is maximum stabilization energy as a result of resonance. Resonance के कारण स्टेबलाइजेशन एनर्जी अर्थात कि ज़्यादा स्टेबल कौन सा होगा, जिसमें ज़्यादा आपका रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनेगा। रेजोनेंस स्ट्रक्चर बना करके देख लीजिएगा, इसमें देखिए रेजोनेंस स्ट्रक्चर सबसे ज़्यादा बनेगा। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक है। इसी में ज़्यादा बनेगा, दो इसमें तो नहीं है होगा। यहाँ पे देखिए आपका बेंजीन इसमें और इसमें कंफ्यूजन हो सकता है, तो यहाँ पे देखिए केवल ओ माइनस है, इसमें देखिए इस यहाँ पे भी बनेगा, यहाँ पे भी रेजोनेंस बनेगा, उसके बाद रिंग में तो बनेगा ही, तो सबसे ज़्यादा रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनेगा ऑप्शन बी का। तो सबसे ज़्यादा स्टेबिलिटी भी बी का होगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 44, total number of optical isomer. इसमें आपको total number of optical isomer बताना है। देखिए कायरल सेंटर भी यहाँ पे चिन्हित कर दिया गया है। कायरल सेंटर क्या है, दो है, तो दो एन यहाँ पे देखिए टू एन होता है, दो है मतलब एन का वैल्यू यहाँ पे जितना कायरल सेंटर होता है, दो कायरल सेंटर है, दो का वैल्यू दो, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी फोर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है arrange the compounds in order of increasing S N one reaction. S N one reaction में आपको यहाँ पे इंक्रीजिंग ऑर्डर में इसका अरेंज करना है। तो चलिए ऑप्शंस को देखिए क्वेश्चन नंबर 45 का और बताइए कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको यहाँ पे सजाना है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में सजाना है। तो सबसे ज़्यादा जो आपका S N one reaction show करेगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए सबसे ज़्यादा शो करेगा, उसके बाद ऑप्शन थ्री शो करेगा, उसके बाद ऑप्शन टू, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, question number 46, the order of stability for the conformation of N butane is. Order of stability कौन सा होगा एन ब्यूटेन का? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सभी देने का प्रयास करेंगे क्वेश्चन नंबर 46 का। The order of stability of the N butane, N butane का स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा किसमें होगा, एंटी में, गोचे में, एक्लिप्स में, कौन सा होगा? तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ही करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, एंटी में, उसके बाद गोचे, उसके बाद एक्लिप्स, उसके बाद एक्लिप्स्ड फुल्ली, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अरेंज द हैलोजेंस, यहाँ पे दिया गया है F two, C L two, B R two, I two in order of their increasing reactivity. सबसे ज़्यादा इंक्रीजिंग, सबसे ज़्यादा रिएक्टिविटी किसका होता है, सबसे कम रिएक्टिविटी किसका होता है, उस ऑर्डर में आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको इसको अरेंज करना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 47 का करेक्ट आंसर देंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 47 का? तो देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 47 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सबसे ज़्यादा रिएक्टिविटी एफ टू का होता है, सब उसके बाद सी एल टू, उसके बाद बी आर टू, उसके बाद आई टू, मतलब नीचे की ओर आप आ, नीचे पीरियोडिक टेबल में आएंगे तो रिएक्टिविटी घटता है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है as branching in alkane increases boiling point decreases due to. Branching जैसे जैसे इंक्रीज करता है बॉइलिंग पॉइंट घटता है, तो क्यों घटता है? क्योंकि सरफेस एरिया घट जाता है। ठीक है, decrease surface area for the intermolecular attraction, उसके बाद ऑप्शन बी है देखिए डायपोल डायपोल अट्रैक्शन इंटरेक्शन। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्योंकि सरफेस एरिया घटता है। इस क्वेश्चन को दो दिन पहले ही हम लोगों ने किया था, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों increasing order of the following alkyl halides for S N one reaction. S N one reaction का इंक्रीजिंग ऑर्डर आपको यहाँ पे बताना है। देखिए एल्काइल हैलाइड इसमें, इसमें, इसमें है दिया गया है। तो 49 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 3 में सबसे ज़्यादा होगा, 3 डिग्री में है क्योंकि 3 डिग्री में ज़्यादा यहाँ पे शो होगा, उसके बाद 2 डिग्री, उसके बाद 1 डिग्री। ठीक है, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following compound is isomeric with propionic acid. Propionic acid के साथ कौन सा आइसोमेरिक होगा ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 50 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, प्रोपायोनिक एसिड के साथ कौन सा आइसोमेरिक फॉर्म होगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस पार्ट में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 50 तक टोटल कर लिए हैं। टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे, एक ही वीडियो में संभव नहीं है क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा, फिर तीन घंटा का वीडियो हो जाएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में आगे के 51 से 100 तक के क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद अगले पार्ट में हम लोग सारे क्वेश्चन को कंप्लीट कर देंगे। आज के इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर इसी प्रकार वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें और lab assistant से संबंधित सभी वीडियोस अवेलेबल हैं, चैनल के प्लेलिस्ट को जरूर से विजिट कीजिएगा। आज की इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दें। इसी प्रकार हम आपको सपोर्ट करते रहेंगे जब तक आपका एग्जाम चलते रहेगा। लास्ट दिन एग्ज़ाम 12 तारीख को होगा, उतना दिन तक हम आपका सपोर्ट करते रहेंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं।